विराट कोहली के एटिट्यूट पर सवाल मत करना, विराट के एमोशन और अग्रेशन से घल्ती से भी मत खेलना, कोहली जैसा विराट बनने में साथ जनम लग जाएंगे 9 साल की इस बेटी से विराट का रिष्टा जानोगे तो 36-56 इंच की हो जाएगी ये कहानी एक मामा और उसकी भांजी की है, लेकिन किरदार विराट और धोनी का भी है मामा पीटी उशावाले हिंदोस्तान में उसाइन बोल्ट पैदा करना चाहता है, दुनिया का सबसे बड़ा रिकॉर्ड भारत लना चाहता है अपनी 9 साल की भांजी को हवा से भी तेज दोड़ाना चाहता है, लेकिन इस रेस का क्रिकेट से गहरा करनेक्शन जुड़ा है क्रिकेट प्रेमियों की अजीबो गरीब दास्ता है, कई खिलाली जी तोड़ मेहरत करके अपना सपना पूरा कर लेते हैं, वहीं कुछ की किसमत उनका साथ नहीं देती ऐसे ही कुछ कहानी है एक मामा और भांजी की महान विराट कोहली और कैटन कूल हमेस धोनी भी उन दोनों के फैन है 9 साल की पुजा बिश्णोई जो एक स्टार अथलीट है, उनकी सफलता के पीछे उनके क्रिकेट फैन मामा का हाथ है दरसल 22 साल के सरवन भुदिया एक क्रिकेटर बनना चाहते थे उन्होंने नैशनल लेवर पर कुछ टोनमेंट्स में नाम भी कमाया लेकिन एक दोर ऐसा आया जब वो हैमिस्टरिंग का शिकार हो गए जिसके चलते वो रेस में पीछे हुए और सपना धूरा रह गया अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें विराट कोहली का क्या रोल है जो रिपोर्ट के शुरुआप में हमने तारीफों की ज़़ी लगा दी तो ठहरिए पूरी रिपोर्ट देखिए क्रिकेटर बनने का सपना पाले सरवन भले ही खुद उस मुकाम तक नहीं पहुँच पाए लेकिन उन्होंने अपनी भांजी पूजा बिश्णोई को उपर पहुचाने की ठान ली पूजा जब महस 3 साल की थी तब ही सरवन ने उन्हें एक धावक बनानी की तयारी करवाना शुरू कर दिया था पूजा बिश्णोई में भी अपने मामा की तरा इस पोर्ट्स में पहुचने का जुनून सवार था वो अक्सर अपने गाव में रनिंग कॉम्प्टिशन में हिस्सा लेती थी उसके बाद उन लड़कों को भी पीछे छोड़ देती थी जिनकी उम्र उनसे ज़ादा हुआ करती थी पूजा एक केसान परिवार की सदत से हैं सरवन बुधियाने लगातार उनकी ट्रेनिंग जाई रखी जिससे लेकर उन्हें समाज और परिवार के ताने भी सुनने पड़े लेकिन मामा ने हार नहीं मानी और अपनी भानजी को एक स्टार अथलीट बना कर ही चैन के सास ली पूजा अभी महज 9 साल की हैं और क्रिकेट के दिगज विराट कोहली और MS धोनी उनके फैन बन चुके हैं धोनी पूजा से मुलाकात कर चुके हैं अब आते हैं विराट कोहली के कनेक्शन पर तो आपको बता दें विराट कोहली पूजा को स्टार अथलीट बनाने में जो भी खर्चा आता है वो पूरा खर्चा उठा रहे हैं विराट कोनी ने जोदपुर में पूजा को रहने के लिए एक फ्लैट भी दे रखा है लेकिन विराट इसका हो हला नहीं करते और नहीं अपनी महानता को जताने की कोशिश करते हैं पूजा के मामा सर्वन मुद्या पूजा के भाई को भी ट्रेनिंग दे रहे हैं सर्वन के अब दो बड़े सपने हैं पहला उनकी भांजी उसेन बोल्ड का रिकॉर्ड तोड़ दे वहीं दूसरा सपना उनका एक ऐसी खेल अकैडमी खोलने का है जो गरीब खिलारियों को ट्रेनिंग दे सर्वन पूजा और उनके भाई पर जीतोड महनत कर रहे हैं जिस हसाब से लग रहा है कि पूजा एक दिन हुसेन बोल्ड का रिकॉर्ड तोड़ ही डालेगी वो अब चाहते हैं कि पूजा का भाई भी उसकी तरह परिवार का नाम रोशन करे पूजा बिश्टोई के एक स्टार एथलीट बनने के बाद सर्वन को शायदी अफसोस होगा कि वो एक बड़े खिलारी नहीं बन सके वो अब गरीब बच्चों पर फोकस करके उन्हें एक सफल खिलारी बना चाहते हैं लेकिन पूजा जब भी सफलता के शीश शीखर पर पहुँचेंगी उनके साथ ग्रेट फिराट कोहली का नाम जरूर जुडा होगा